भाई साहब इतना गर्म हवा आ रहा है घर पे बना हुआ room heater से।
तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं चंदन, आपको स्वागत करता हूं नए और इंटरेस्टिंग वीडियो पे। तो दोस्तों सर्दी आने वाला है, तो दोस्तों इस सर्दी में आपका रूम बहुत ही ठंडा हो जाता है, इसीलिए आपको एक सबसे अच्छा एक room heater बनाया है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो मेरे हाथ में एक छोटा सा room heater है। तो दोस्तों इसे मैंने Matra ₹30 में बनाया है। तो दोस्तों इसको वीडियो को फुल्ली कम्प्लीटली वॉच करना और चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले room heater को बनाने के लिए हमें कार्डबोर्ड का यूज़ करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमें सेंटीमीटर ले 25 सेंटीमीटर और चौड़ा ले लिए है 14 सेंटीमीटर का। तो दोस्तों हमें स्केल से अच्छे तरीके से माप लेने के बाद हमें अच्छे से कटिंग कर लेना है। एक room heater के लिए आप कौन सा भी एक साइज़ रख सकते हो। यहाँ पर मैंने ग्लू ग्लू से लगा देता हूँ और आप ग्लू गन भी लगा सकते हो, क्योंकि ग्लू गन बहुत ही ज़्यादा हीट होने पर वो पिघल जाएगा और हमारा पट्टी बाहर आ सकता है। लेकिन फेविकॉल से ये ऐसा नहीं होगा और बहुत ही गर्म पैदा होने के बाद फेविकॉल अच्छे से चिपका जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमें चारों कार्डबोर्ड को लगाने के बाद आप देख सकते हो मैंने इस टाइप का एक बॉक्स की तरह बना लिया है और आगे साइड मैंने छोटे-छोटे लकड़ी के टुकड़े दे दिए कि जो कि हवा हमारा अंदर का हवा बाहर आ जाए। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने छोटे-छोटे लकड़ी का टुकड़ा लगाया है। तो दोस्तों इसके ऊपर का कवर भी हमने बनाया है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ये बढ़िया सा।
तो दोस्तों
तो हवा आने के लिए हमें यूज़ करेंगे इस तरीके के cpufan और हमें एक होल्डर चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर हमें होल्डर को अच्छे तरीके से रख के रख देंगे और होल्डर के अकाउंट अकॉर्डिंग को इसे कटिंग कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने होल्डर के अकॉर्डिंग इसे कटिंग कर दिया हूँ और होल्डर को नीचे लगा देते हैं। तो दोस्तों होल्डर को अच्छे तरीके से आपको लगाना है। दोस्तों ये room heater बहुत ही ज़्यादा आपका काम आएगा। यहाँ पर देख सकते हो हमारा होल्डर लग चुका है। यहाँ पर हमें एक हंड्रेड वाट का बल्ब लेंगे। तो दोस्तों ये हंड्रेड वाट का बॉल हमारा बहुत ही ज़्यादा गर्म होगा और बहुत ही ज़्यादा गर्म रूम को रूम टेम्परेचर को बहुत ही बढ़ा देगा और आपको बहुत ही गर्म आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर इसी फैन को ऑन ऑफ करने के लिए हम यूज़ करेंगे इस तरीके के एक छोटा सा स्विच को। तो दोस्तों स्विच को हमें इसी कार्डबोर्ड के जो ऊपर वाला साइड में हमें लगा देना है और इस cpufan को भी हमें लकड़ी के अच्छे से टाइट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हो इस तरीके से मैंने cpufan को अच्छे तरीके से टाइट कर लिया हूँ स्क्रू से। और आप आते हैं कनेक्शन पर। तो दोस्तों इसका कनेक्शन बहुत ही ईजी है। तो दोस्तों आपको एक स्विच का वायर और एक cpufan का वायर को आपस में कनेक्शन कर लेना है और एक स्विच का वायर और एक cpufan का वायर को हमें बाहर से एक वायर से निकाल लेना है। तो दोस्तों इस फैन को हम 12 वोल्ट और 5 वोल्ट से इजीली चला सकते हो। मैंने इसे पुराना मोबाइल चार्जर से इसे चला देंगे। तो दोस्तों इसको हम तार को निकाल लेंगे, ये हमारा 5 वोल्ट से चल जाएगा। और हमारा ये जो बल्ब, ये 220 वोल्ट में इस बल्ब को चला जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमें इस तरीके के वायर को इसमें होल्डर में कनेक्शन कर लेते हैं। तो दोस्तों तो दोस्तों इस तारों को हमें अच्छे से कवर कर लेना है, जो कि आपको शॉक नहीं लगेगा। यहाँ पर हमें इस तरीके के पट्टी को अच्छे से लगा देंगे इसके होल्डर के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा कागज़ का टुकड़ा भी लगा देते हैं। यहाँ पर हमारा जो room heater वो बन के रेडी हो चुका है, सिर्फ इसे चलाना बाकी है। तो दोस्तों हमारा जो room heater बन के रेडी हो चुका है, आप देख सकते हो हमारा फैन भी चालू हो चुका है और फैन से भी अच्छे से हवा आ रहा है। चलिए इस इसकी जो बल्ब है, इस हंड्रेड वाट बल्ब को जला के देखते हैं ये कितना हवा आता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने बॉल को ऑन कर दिया हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो बॉल हमारा कितनी ब्राइट हो रहा है और हमें इस कवर को भी लगा देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो हमारा बॉल भी ऑन हो चुका है और हमारा room heater भी बन के रेडी हो चुका है। यहाँ पर हम फैन की स्विच को ऑन करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो अंदर साइड के जो फैन हमारा चालू हो चुका है और वो बहुत ही ज़्यादा गर्म हवा आ रहा है। तो तो दोस्तों इस room heater को बनाने में मुझे तीस रुपये लगा है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो मेरे हाथों में बहुत ही ज़्यादा गर्म हवा आ रहा है और आपका रूम को कुछ ही मिनट में गर्म कर देगा। तो दोस्तों हमारा जो room heater आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताना और चैनल पर नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब।